अस्सलामुअलैकुम ग्रेड सेवन के बच्चे कैसे हैं सब? ठीक ठाक हैं? जी बच्चों, आप लोगों ने पिछला काम कर लिया, जो दो, जो चैप्टर आपको दिए गए थे, वो चैप्टर मुझे उम्मीद है आपने कर लिए होंगे। मेरे साथ अपनी बुक ओपन कीजिए, अब हम अपना नया चैप्टर पढ़ते हैं। हमारे चैप्टर का नाम है जंग मोता, जो मोता के मकाम पर हुई थी, इसका नाम जंग मोता है। जंग मोता में मैं आपको मुख्तसर सा पहले ये बता देती हूँ कि जंग मोता का जो जंग मोता जो हुई थी, उससे हमको ये सबक हासिल हुआ था कि मुसलमान कम हो या ज़्यादा हो, लेकिन हमें अल्लाह, हर हाल में अल्लाह की ज़ात पर हमें भरोसा था, क्योंकि मुसलमान थे, अल्लाह पाक मुसलमानों को ख़ुद ब खुद हिम्मत और हौसला देता है, जबकि उसमें क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबके साथ थे। मैं पढ़ती हूँ थोड़ा चैप्टर। मुल्क शाम, बसरा और मोता के इलाकों में ईसाई बादशाह हरकुल की हुकूमत थी। शाम में इस्लाम कबूल करने वालों की तादाद तादाद में रोज़ बरोज़ इजाफ़ा हो रहा था। ये बात बसरा के गवर्नर को बहुत बुरी लगी और इस ज़ालिम ने हुक्म दिया कि जो इस्लाम कबूल करे उसे कत्ल कर दो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब बादशाहों को ख़ुतूत भेजे, दावत इस्लाम का एक ख़त हज़रत हारिस बिन उमैर को देकर बसरा के गवर्नर के पास भेजा। जब वो जब वो मौता के मकाम पर पहुँचे तो वहाँ के गवर्नर शुरजबील ने आपसे पूछा, तुम कौन हो? उन्होंने कहा, मैं मुसलमान हूँ और अल्लाह के रसूल वसल्लम का ख़त लेकर बुसरा जा रहा हूँ। इसने हज़रत हारिस को बिला वजह कत्ल कर दिया। ये खबर वसल्लम को मिली, आपको बहुत दुख हुआ। अब ऐसे मगरूर ज़ालिम लोगों को सबक सिखाना बहुत ज़रूरी था। उम्र की अदायगी से वापसी पर आप वसल्लम तीन हज़ार मुजाहिदीन को एक लश्कर मौता की जानिब रवाना फरमाया। लश्कर की रवानगी। वसल्लम ने हज़रत ज़ैद बिन हारसा को लश्कर का सिपह सालार बनाया। फरमाया, अगर ज़ैद बिन हारसा शहीद हो जाए तो हज़रत तो जाफ़र बिन अबू तालिब सिपह सालार होंगे और अगर वो भी शहादत से सरफराज हो जाएँ तो उस झंडे के अलम बरदार हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा होंगे। अगर वो भी शहीद हो जाएँ तो लश्कर इस्लाम जिसको मुंतखब कर ले वो सिपह सालार होगा। आप वसल्लम को आप वसल्लम को लश्कर को रवाना करने के लिए मदीना मुनव्वरा की सरहद की तरफ़ तशरीफ़ ला इरशाद फरमाया, पहले इस जगह जाना जहाँ हज़रत बिन हारिस बिन उमैर को शहीद किया गया था, वहाँ के काफिरों को इस्लाम की दावत देना, अगर वो कबूल कर लें तो ठीक है, वरना तुम अल्लाह की तरफ़ तलब करते हुए इससे जहाद करना। जंग का मंजर इस्लामी लश्कर की इत्तला रुजील ने मुकाबले के लिए एक लाख अफराद पर मुश्तमिल तैयार कर ली। मौता के मकाम पर पहुँचा पहुँच कर दोनों लश्कर दोनों लश्कर आमने सामने हुए। जब मुसलमानों ने अपने सामने इतना बड़ा लश्कर देखा तो हैरान और परेशान हो गए। इस मौके पर हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा ने एक पुरजोश तकरीर की, लोगों दुश्मन की तादाद देखकर तुम्हें क्या हो गया? हम कामयाबी का रा, राज ना कसरत में है ना क़ुव्वत। मुसलमान ईमान की ताकत से लड़ता है। सबसे पहले मुसलमानों के अमीर हज़रत ज़ैद ने आगे बढ़ने को बढ़ने को कुफ़ार लश्कर ने दावत दी। मुसलमानों ने इनको कोई जवाब देने, काफिरों ने कोई जवाब देने के बजाय मुसलमानों पर तीर बरसाने शुरू कर दिए। मुसलमानों पर हमला कर दिया और मुजाहिदीन बड़ी बहादुरी से लड़े। अमीर लश्कर ज़ैद बिन हारसा अपने घोड़े से उतर कर मैदान जंग में कूद पड़े और लड़ते लड़ते शहीद हो गए। उसके बाद हज़रत जाफ़र बिन अबू तालिब ने उठा लिया, मगर वो भी बहादुर से लड़ते लड़ते शहीद हो गए। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर फरमाते हैं कि हज़रत जाफ़र के जिस्म पर नेज़ों और तलवारों के नब्बे ज़ख़ाइम थे, जिसमें वो खसत कोई भी पुष्प पर ना था। हज़रत रवाहा ने झंडा हाथ में ले लिया, वो भी बड़े जोश और जज्बे से लड़े, मगर काफिरों ने मगर काफिरों ने उनको भी कत्ल कर दिया। फिर सबके मशवरे से हज़रत खालिद बिन वलीद को अमीर बनाया गया। हज़रत खालिद इतनी बहादुरी से लड़े कि नौ तलवारें उनके हाथ में टूट कर गिरी। आखिरकार मुसलमानों को फ़तह हासिल हुई। बेशुमार बेशुमार काफिर इस जंग में मारे गए और बाकी जान बचाकर भाग गए। मौज़ा जब मोता में जंगें हो रही थी तो वसल्लम मदीना मुनव्वर में सहाबा कराम के दरमियान बैठे हुए सैकड़ों मील दूर होने वाली जंग का मंजर देख रहे थे। सहाबा कराम ने देखा कि आप वसल्लम के चेहरे मुबारक पर इंतहाई रंज गम के आसार हैं। आप वसल्लम ने इरशाद किया, ज़ैद ने झंडा लिया, वो शहीद हो गए। अब बिन जाफ़र अबी तालिब ने झंडा लिया, वो शहीद हो गए। अब अब्दुल्ला बिन रवाहा ने झंडा लिया, वो भी शहीद हो गए। अब खालिद ने कमान संभाल लिया, वो अल्लाह का बेहतरीन बंदा और अल्लाह की तलवारों में से एक तलवार है। इसके हाथ पर अल्लाह ताला ने फ़तह नसीब की है। फ़तह नसीब की है। चंद रोज़ बाद एक सहाबी जंग के हालात बताने के लिए हाजिर वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम्हारी मर्ज़ी हो तो तुम्हें वहाँ के हालात बता दूँ। वसल्लम ने इनको पूरे हालात हूबहू बता दिया और वो बोले, वो बोल उठे, बेशक अल्लाह के सच्चे रसूल हैं। जंग मोता जंग मोता से हमने क्या सीखा? मतलब यहाँ है हमने क्या सीखा? जंग मोता से मौका जंग मोता के वाक़े से जहाँ हमें ये सबक मिलता है कि मुसलमान चाहे कम हो या ज़्यादा, हर हाल में अल्लाह की ज़ात पर भरोसा करते हैं। वहीं पर मालूम हुआ कि अल्लाह ताला, अल्लाह की अता वसल्लम की नज़र ये कमाल के आप वसल्लम सैकड़ों मील दूर के हालात देख सकते थे। आपने देखा जंग मोता में कितने मुसलमानों को शहीद किया गया, कितने सहाबियों को शहीद किया गया। सिर्फ़ उस आ, उसका काफिर का यही था कि वह उसको ये देखता था कि कोई मुसलमान है तो उसको फ़ौरन शहीद कर दिया करता था। इस उस पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ऐसे ज़ालिम बादशाह को तो सबक सिखाना पड़ेगा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन हज़ार मुजाहिदीन को लेके लश्कर में रवाना कर दिया, जिस पे हज़रत ज़ैद बिन हारिस शहीद शहीद हज़रत जाफ़र बिन अबू तालिब के तालिब के दोनों हाथ काट दिए गए थे। तो अल्लाह पाक ने उनको दो पर अता करे थे, जिससे उन्होंने बा, बाकी की जंग लड़ी। हज़रत हारिस बिन शहीद कर दिए गए थे। इस तरह से इन्होंने कितने सहाबियों को शहीद करते करते आखिरकार हज़रत खालिद बिन वलीद ने इसकी इस जंग की बागडोर संभाली और फिर अल्लाह पाक ने उनको कामयाबी हासिल करवाई। उन्होंने हज़रत खालिद बिन वलीद के हिस्से में जब ये जंग आई तो उन्होंने कैसे कामयाबी हासिल की? क्योंकि उन्होंने नबी पाक का जो बाल मुबारक होता है वो उन्होंने अपनी टोपी में सी लिया था तो उनको लाजमी कामयाबी हासिल होनी थी। ये बात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूर से बैठे देख रहे थे। सैकड़ों मील दूर बैठे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये मंज़र देख रहे थे कि उन्हें सब कुछ मालूम हो रहा था कि अब जैद के हाथ में झंडा आया तो वो भी शहीद हो गया, अभी जाफ़र बिन अबी तालिब के हाथ में झंडा आया वो भी शहीद हो गया, फिर अब्दुल्ला बिन रवाहा के हाथ में झंडा आया वो भी शहीद हो गए। अब जब हज़रत खालिद बिन वलीद के हाथ में ये झंडा आया तो उन्होंने यहाँ पे अल्लाह पाक ने उनको कामयाबी हासिल करवाई। और क्यों करवाई? इसलिए कि नबी पाक का बाल मुबारक उनकी टोपी में सिला हुआ था, इसलिए ये जंग हज़रत खालिद बिन वलीद के हिस्से में जीत की सूरत में आई। जंग मोता से हमें ये सबक हासिल होता है कि हम मुसलमान कम हों या ज़्यादा हों, हमें अल्लाह की ज़ात पे भरोसा रखना चाहिए और अपने नबी पे भरोसा रखना चाहिए कि जब हम सच्चे ईमान पर निकले हैं तो हमारे साथ हमारा अल्लाह और हमारा रसूल है। आपने देखा हो कि यहाँ पे वो दुश्मन अपना एक लाख फ़ौजी, एक लाख लश्कर लेकर आया था, लेकिन हमारे मुसलमान कम थे, वो उनको देख के परेशान हो गए। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा ने ये तकरीर में आवाज़ लगाई कि लोगों, दुश्मनों की तादाद को देख के घबराना नहीं, परेशान नहीं होना, क्योंकि हम मुसलमान हैं और हम ना कुव्वत पे लड़ते हैं और ना हम कामयाबी के लिए लड़ते हैं, हम सिर्फ अपने ईमान की ताकत से लड़ते हैं जो कि हमें अल्लाह कामयाब करेगा। हमारा ईमान है कि अल्लाह हमारे साथ है और उसका नबी हमारे साथ है, तो हम कभी भी हार नहीं मान सकते। हज़रत जाफ़र बिन, बिन तैयार का को अल्लाह पाक ने उनके दोनों हाथ जंग में काट दिए, कट गए थे, तो इसलिए अल्लाह पाक ने उनको दो पर अता किए, इसलिए उनका नाम तैयार पड़ा, इसलिए उनका पूरा नाम है हज़रत जाफ़र बिन तैयार। ठीक है बच्चों, इसके बाद हम आते हैं इसकी एक्सरसाइज की तरफ, जो कि इसमें क्वेश्चन आपके हैं जंग मोता के और ब्लैंक्स आपकी इसमें दी गई हैं, बल्कि ब्लैंक्स आपको और ज़्यादा मैंने बना बढ़ा के बनाई हैं। इसके आंसर सवाल जवाब आपको इसमें मिल जाएंगे। जंग मोता के असबाब सब कुछ आपको इसी बुक में आपके पास मौजूद है और आपको इसकी आंसर की भी बना के दी दे दी गई है, जो कि आपको मिल सकती है स्कूल से। और ये कि आपको इसकी वर्कशीट मिल जाएगी, इसके क्वेश्चन आंसर मिल जाएंगे। बच्चों आप लोग रीड ज़रूर कीजिएगा ताकि आपको पढ़ने के बाद ये मालूम हो कि ये क्या थी जंग मोता, इसका नाम क्यों पड़ा था, जंग मोता कब हुई थी, जमातुल अव्वल, जमातुल अव्वल।
आठ हिजरी। अभी तो मैंने आपको इसको मुख्तसर सा आपको बयान किया है, जब आप स्कूल आएंगे तो उसके बाद हम इंशाअल्लाह ताला कोशिश करेंगे कि इन चैप्टरों को जो आपको पढ़ा चुके हैं हम इनको दोबारा आपको अच्छे से समझाएं, क्योंकि वीडियो में इतना तफसीली बयान नहीं नहीं किया जा सकता। बाकी इसके सवाल और जवाब आपको सवाल जैसे जैसे आप पढ़ेंगे आपको खुद ब खुद अंदाज़ा होगा कि जैसे सवाल हैं उस हिसाब से आपको आंसर भी मिल जाएंगे। ग्रेड सेवन, मुझे उम्मीद है कि आप भी बच्चे काम कर लेंगे और नहीं कर सकें तो आपको आंसर की आपको वर्कशीट आपकी स्कूल से आपको मिल सकती है। ठीक है बच्चों, आपका ये चैप्टर भी कंप्लीट हुआ, मुझे आप इजाज़त दें। ठीक है बच्चों, अपना बहुत ख्याल रखिएगा और कोशिश करिएगा कि आपका अपना ये काम कंप्लीट हो जाए। ठीक है बच्चों, ओके, अल्लाह हाफिज़।